तमाम एग्जिट पोल और एनडीए गठबंधन में शामिल दलों के दावों को खारिज करते हुए जनता ने लोकसभा चुनाव 2024 में बिल्कुल अलग तरह का मैंडेट दिया है। चुनाव के परिणाम में बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए 300 का आंकड़ा भी छू नहीं पाई। हालाँकि गठबंधन बहुमत के आंकड़े से कहीं आगे निकल गया। इस नतीजों में चार ऐसे उम्मीदवार रहे जिन्होंने इस चुनाव में सबसे कम उम्र में जीत का परचम लहराया है। ये चार युवा चेहरे अब लोकसभा में नजर आएँगे। इन सभी की उम्र महज 25 साल है। ये चार ऐसे उम्मीदवार हैं जो अब 18वीं लोकसभा में सबसे कम उम्र के सांसद बनने जा रहे हैं। पुष्पेंद्र सरोज और प्रिया सरोज ने समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा। वहीं शांभवी चौधरी लोक जनशक्ति पार्टी और संजना जाटव ने कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा था। उत्तर प्रदेश की कौशाम्बी लोकसभा सीट से चुनावी ताल ठोकने वाली समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार पुष्पेंद्र सरोज सबसे कम उम्र में जीत दर्ज करने वाली उम्मीदवार बन गई हैं। पुष्पेंद्र सरोज की उम्र 25 साल 3 महीने है। उनका जन्म 1 मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। पुष्पेंद्र सरोज पूर्व मंत्री इंद्रजीत सरोज के बेटे हैं। लंदन की क्वीन मैरी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करने वाले पुष्पेंद्र सरोज ने इस बार 2019 में हुए पिता की हार का बदला ले लिया है। पुष्पेंद्र सरोज ने यूपी के कौशाम्बी लोकसभा सीट से बीजेपी सांसद विनोद कुमार सोनकर को एक दशमलव शून्य तीन लाख वोटों के अंतर से हराया। पिछली बार यहां से इंद्रजीत सरोज की हार हुई थी। उत्तर प्रदेश की मछली शहर लोकसभा सीट से चुनाव जीतने वाली प्रिया सरोज उन चार उम्मीदवारों में शामिल हैं जिन्होंने सबसे कम उम्र में इस लोकसभा चुनाव में जीत हासिल की है। प्रिया सरोज की उम्र सिर्फ 25 साल 7 महीने है। उन्होंने मौजूदा बीजेपी सांसद भोलेनाथ को 35,850 वोटों के अंतर से हराया है। प्रिया सरोज के पिता तूफानी सरोज भी 3 बार सांसद रह चुके हैं। वाराणसी के पिंडारा तहसील के करखिया गांव के रहने वाली प्रिया सरोज पिछले 7 सालों से समाजवादी पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ताओं के रूप में अपनी भागीदारी निभाती रही। एलएलबी की डिग्री हासिल कर चुकी प्रिया सरोज की स्कूली पढ़ाई दिल्ली के air force golden jubilee institute से हुई है। वो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस भी कर रही हैं। पूर्व आईपीएस अधिकारी आचार्य किशोर कुणाल की पुत्रवधू शांभवी चौधरी ने इस बार चिराग पासवान की लोजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा और महज 25 साल की उम्र में जीत का परचम लहराया। बिहार के समस्तीपुर लोकसभा सीट से जीत हासिल करने वाली शांभवी ने कांग्रेस के सनी हजारी को एक लाख सतासी हजार दो सौ इक्यावन वोटों के अंतर से हराया है। शांभवी चौधरी बिहार में नीतीश कुमार के कैबिनेट मंत्री अशोक चौधरी की बेटी हैं। अशोक चौधरी हाल ही में कांग्रेस से जेडीयू में शामिल हुए थे। शांभवी के दादा भी कांग्रेस में रह चुके हैं, यानी वो अपने परिवार की तीसरी पीढ़ी के नेता हैं। शांभवी चौधरी ने दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से आर्ट्स में एमए किया है।
राजस्थान की भरतपुर लोकसभा सीट से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ने वाली संजना जाटव ने 25 साल की उम्र में जीत हासिल करने में कामयाबी हासिल की है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के रामस्वरूप कोली को इक्यावन हजार वोटों से मात दी है। पिछले साल हुए राजस्थान विधानसभा चुनाव में भी उन्होंने अपनी किस्मत आजमाई थी। हालांकि उस दौरान उन्हें महज 409 वोटों के अंतर से हार का सामना करना पड़ा था।